हाई फ्रेंस मेरे यूटूब चैनल में आपका फिर से बहुत-बहुत स्वाधत है आज की टिप्स में मैं आपको चेहरे और पूरे शरीर के रंग को निखारने का बहुत असान सा घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ इस नुसकी के इस्तिमाल से आप अपने चेहरे के सान साथ अपने पूरे शरीर के रंगत को निखार सकते हैं और अपने पूरे शरीर के दाग धबो को आप दूर कर सकते हैं लेकिन शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे यूटूब चैनल घरेलून उसके असरदार उपाय को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर ले ताकि आप आगे भी में नए वीडियो को देख सके और नोटिफिकेशन बेल को जरूर अन करे ताकि मैं जब भी कोई नए वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप उसे देख सके तो तो पर जमें गंदगी धूल को साफ करता है साथ ही हमारी तोचा को चिकना बुनाता है इसके बाद आपको इसमें मिक्स कर लेना है चावल का आटा आपको इसमें एक चमस चावल का आटा मिक्स करना है चावल का आटा बहुत ही बढ़ियां घरेलू स्क्रब का का काम करता है इसके इस्तेमाल से आपकी तवचा पर अच्छी सी ग्लो आती है साथी आपकी तवचा की जुरिया जाईया भी दूर होते हैं और इसके इस्तेमाल से इस तवचा की रंगत भी निखरती है इसके बाद आपको इसमें मिक्स करना है टमाटर करस इस तरह से आपको टमाटर का रस मिक्स कर लेना है आपको लबग दो टमाटरों का रस इसमें मिक्स कर लेना है टमाटर के रस में भरपूर मातरा में विटामिन सी पाया जाता है जो तवचा के रंगत को बहुत ही जल्दी निखारता है टमाटर तवचा के दागधबों को दूर करने में भी बहुत ही ज़्यादा कारगर है अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है शहद एक चमच अपकुश में शहद मिक्स कर लेना है शहत त्वचा को प्रक्रितिक तरीके से मॉस्चराइज करता है ये नाचरल मॉस्चराइजर का काम करता है शहत के इस्तिमाल से त्वचा की जुरियां दूर होती है और त्वचा पर बहुत अच्छी सी चमक आती है इन सारी चीजों का आपको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है इस तरह से ये आपका पेस्ट त्यार हो गया अब इसे अपने चेहरे गर्दन हाथ पेरब पर पुरे शरीर पर लगा करके दो मिनट तक इसे स्क्रब करें फिर इसे सूखने के लिए छोड़ दें सूखने के बाद इसे आप दो लें इसके इस्तेमाल से आपकी त्वचा के रंगत में बहुत ही जादा निखार आएगा साथी आपके त्वचा के जो भी दाग दब्बे होंगे वो इसे दूर हो जाएगे इसका इस्तेमाल आप हपते में दो से तीन बार जरूर करें आप नहाने के पहले इसका इस्तेमाल करें आपको इससे बहुत ज़्यादा ही लाब मिलेगा अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लेगे तो प्लीज इसे शेयर जरूर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना न भूले मिलते हैं अगली वीडियो में